नमस्कार दोस्तों, Krishna's IAS में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे बीपीएससी इंटरव्यू के संदर्भ में। और बीपीएससी इंटरव्यू के संदर्भ में भी मेरा फोकस होगा कि एंथ्रोपोलॉजी को एज ए ऑप्शनल पेपर अगर आपने एंथ्रोपोलॉजी को रखा है तो इंटरव्यू के दृष्टिकोण से एंथ्रोपोलॉजी की तैयारी आप कैसे करेंगे। आप अगर बीपीएससी के इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं और आपने एंथ्रोपोलॉजी को ऑप्ट करके और बीपीएससी आपने क्वालिफाई किया है तो किन-किन बातों को एंथ्रोपोलॉजी ऑप्शनल पेपर की तैयारी के संदर्भ में आप ध्यान में रखेंगे। जैसा कि आपको पहले भी हमने बताया है कि इंटरव्यू नॉलेज का टेस्ट नहीं है, इंटरव्यू पर्सनालिटी टेस्ट है। लेकिन पर्सनालिटी का एक महत्वपूर्ण जो एस्पेक्ट है वो है नॉलेज भी। और जब हम पर्सनालिटी का टेस्ट जो है किसी सब्जेक्ट के माध्यम से करते हैं, जिस सब्जेक्ट को आपने पढ़ा है, आपने स्टडी किया है, तो अगर हम उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछें और उसके आधार पर अगर हम तय करें कि आपका जो पर्सनालिटी है उसमें एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिटी है या नहीं, तो स्वाभाविक हो जाता है कि हमें अपनी ऑप्शनल पेपर पर फोकस करना पड़ता है, क्योंकि ऑप्शनल पेपर का रोल भी बड़ा इंपॉर्टेंट है अंतिम सफलता में, खास करके अंतिम रूप से चयनित होने के लिए एक दो नंबर का वैल्यू होता है और ऑप्शनल आपको 20-25 नंबर तक दिला सकता है। कम से कम इससे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसका वेटेज जो होगा वो पूरे इंटरव्यू में 25, 30, 40 नंबर तक वेटेज होता है। ये पर्सन टू पर्सन जो है वेरी करता है कि आप अपने सब्जेक्ट से जब प्रश्न पूछे जा रहे हैं उसका जवाब आप किस तरह से दे रहे हैं। तो इससे ऑप्शनल पेपर की तैयारी आप किस तरह से करेंगे, कैसे आप इसको तैयार करें, किन-किन बातों को इसमें ध्यान रखें, आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं इन्हीं बातों को फोकस करके आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स दे रहा हूं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि जब आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं और आपका ऑप्शनल पेपर एंथ्रोपोलॉजी है, तो पहला क्वेश्चन आपको तैयार करना है कि एंथ्रोपोलॉजी का प्रशासन में क्या रोल है, क्या प्रासंगिकता है, क्या कंट्रीब्यूशन है। यानी कि वो पूछ सकते हैं कि इस विषय का प्रशासन में कुछ कंट्रीब्यूशन को बताइए कि क्या इसका रोल है और क्या यह विषय आज भी प्रशासन के दृष्टिकोण से रिलेवेंट है। ये बेसिक क्वेश्चन है, ये आमतौर पर पूछे जाते हैं कि प्रशासन के दृष्टिकोण से इस विषय की उपयोगिता क्या है। तो पहला क्वेश्चन तो आप यहीं से तैयार करेंगे। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अधिकांश विद्यार्थी जो बीपीएससी का इंटरव्यू दे रहे हैं और उन्होंने एंथ्रोपोलॉजी को ऑप्शनल पेपर के रूप में ऑप्ट किया है, क्योंकि एंथ्रोपोलॉजी एक बहुत ही हाई स्कोरिंग विषय है। तो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि उन्होंने या तो अपने ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट को छोड़ करके और वे एंथ्रोपोलॉजी को ऑप्ट करते हैं। <clears throat> या कई बार क्या होता है कि इसके पहले के जो एग्ज़ाम थे उसमें आपने दूसरा पेपर लिया, दूसरा सब्जेक्ट चूज किया और फिर आपने चेंज करके एंथ्रोपोलॉजी को अपने ऑप्शनल पेपर के रूप में रखा। तो एक सामान्य सा क्वेश्चन ये बनता है कि आपने जिस विषय में ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, आप उस विषय को न लेकर के एंथ्रोपोलॉजी को आपने ऑप्शनल पेपर चयनित किया है, तो ये क्यों चयनित किया है। और दूसरा इसी से रिलेटेड होता है कि एंथ्रोपोलॉजी, जैसे मान लिया जाए कि आप हिस्ट्री से पोस्ट ग्रेजुएट हैं और आपने एंथ्रोपोलॉजी को ऑप्शनल पेपर के रूप में चयनित कर लिया, तो दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये होगा कि एंथ्रोपोलॉजी हिस्ट्री से कैसे डिफरेंट है। यानी कि जिन किसी का जो बैकग्राउंड है, एजुकेशनल बैकग्राउंड है, और उस एजुकेशनल बैकग्राउंड वाले सब्जेक्ट को आपने छोड़ दिया है और उसकी जगह आपने एंथ्रोपोलॉजी को अपना ऑप्शनल पेपर चयनित किया है, तो आपसे इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि दोनों में डिफरेंसेस क्या है और दोनों में से कौन ज़्यादा रिलेवेंट है। ये भी एक प्रश्न का प्रारूप बन सकता है कि क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि आपने हिस्ट्री में ग्रेजुएशन किया है या पोस्ट ग्रेजुएशन किया है या सोशलॉजी में ग्रेजुएशन किया है, पोस्ट ग्रेजुएशन किया है और आपने ऑप्ट किया एंथ्रोपोलॉजी, तो कौन दोनों में बेहतर है, कौन प्रशासन के दृष्टिकोण से ज़्यादा उपयोगी है। ये बेसिक क्वेश्चन है। इसके बाद जो है, जब आप इसको प्रिपेयर करने जा रहे हैं तो आपको पता है कि जो मेंस जब देते हैं तो उसमें तीन सेक्शन की हम तैयारी करते हैं, लेकिन सिलेबस में चार सेक्शन बना हुआ है। पहला सेक्शन है सामाजिक सांस्कृतिक मानव विज्ञान का, दूसरा सेक्शन है फिजिकल एंथ्रोपोलॉजी का, तीसरा सेक्शन है एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी का और चौथा सेक्शन है इंडियन एंथ्रोपोलॉजी का। इसमें मेंस के एग्जाम के समय फिजिकल एंथ्रोपोलॉजी और एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी ये ऑप्शनल होता है, उसमें से कोई भी सेक्शन को आप ऑप्ट कर सकते हैं। लेकिन जब आप इंटरव्यू की तैयारी करने जा रहे हैं तो इवन कि अगर फिजिकल एंथ्रोपोलॉजी आपने ऑप्शनल ऑप्शन को ऑप्ट किया है मेंस में, लेकिन जब आप इंटरव्यू की तैयारी करने जा रहे हैं तो आपको एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी के संदर्भ में भी थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। ऐसे नहीं कि आप ये उससे एकदम से अवगत ही नहीं है, क्योंकि एंथ्रोपोलॉजिकल जो थ्योरी है उसका रोल सोशियो कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी को समझने में बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसलिए उसको टोटली इग्नोर नहीं करना है। इसके बाद जो मुख्य पहलू मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे सोशियो कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी है तो कॉन्सेप्ट जितना दिया हुआ है उस कॉन्सेप्ट और उनके बीच के डिफरेंसेस है ना, जैसे संस्कृति और सभ्यता, संस्कृति और समाज, सामाजिक संस्था और सामाजिक समूह, समुदाय और कम्युनिटी, बैंड एंड ट्राइब, इसमें डिफरेंसेस क्या है, ये आपको ध्यान में रखना और ये टू द पॉइंट होना चाहिए, यानी कि दो तीन डिफरेंसेस आपको याद रखना है और उसकी हायरार्की को आप बना के रखेंगे। इसके बाद जो हमारा सोशल इंस्टीट्यूशन है, जिसमें तीन इंपॉर्टेंट सोशल इंस्टीट्यूशन को हमें पढ़ना है, मैरिज को, फैमिली को और किनशिप को। इन तीनों सोशल इंस्टीट्यूशन में जो परिवर्तन हो रहे हैं उन परिवर्तन से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। दूसरा है कि परिवर्तन के दौर में ये कितने रिलेवेंट हैं, आज भी ये कितने रिलेवेंट हैं। तीसरा है कि हाइपोथेटिकल क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्या भविष्य में मैरिज नामक संस्था समाप्त हो जाएगी, बहुत सारे लोग लिविंग रिलेशनशिप में रहने लगे हैं, तो क्या ऐसा भी कभी वक्त आ सकता है कि मैरिज हो, फैमिली हो, किनशिप हो, ऐसी जो बेसिक इंस्टीट्यूशन है इसके बिना हम सरवाइव कर सकते हैं या नहीं, क्या इनके बिना सरवाइव करना संभव है या फ्यूचर में क्या ये इरिलेवेंट हो जाएंगे, ये हाइपोथेटिकल क्वेश्चन होगा। इसके बाद जब हम क्वेश्चन की बात करें तो इकोनॉमिक के जो एंथ्रोपोलॉजी का टॉपिक है वो बड़ा ही रिलेवेंट है और उसमें एक चीज़ ध्यान में ये रखिएगा कि एक सामान्य सा क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछा जाता है कि वैश्वीकरण की जो प्रक्रिया है, इस प्रक्रिया का ट्राइबल के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा है, और कभी-कभी यह भी पूछा जा सकता है कि इसके दो पॉजिटिव और दो निगेटिव इम्पैक्ट को आप बताइए। और ख़ास करके कभी यह भी जोड़ा जा सकता है कि बिहार के जनजातियों के संदर्भ में आप बताइए, यानी आपको बिहार की कुछ जनजातियों के नाम याद रखने पड़ेंगे और उसकी इकोनॉमी को ध्यान में रखना पड़ेगा, जैसे संथाल, मुंडा, उरांव, खरिया, बिरहोर, तो उनको आपको ध्यान में आपको रखना पड़ेगा। और इसके साथ जो पॉलिटिकल एंथ्रोपोलॉजी है उससे डायरेक्ट तो क्वेश्चन जो आपके सिलेबस से है उससे कम बनती है, लेकिन एक जो बिहार जिस समस्या से ग्रसित रहा है, अभी भी बिहार में ये समस्याएं हैं, नक्सलवाद, तो पॉलिटिकल एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत नक्सलवाद को भी हम पढ़ते हैं, तो उसमें ये प्रश्न पूछा जा सकता है रिलेट करके कि एंथ्रोपोलॉजी किस प्रकार से नक्सलिज्म को समझने में उपयोगी है। और फिर रिलीजन का जो टॉपिक है बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और उसी हाइपोथेटिकल क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्या विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के विकास के कारण मनुष्य का धर्म में विश्वास कम हो रहा या अधिक हो रहा।
ये हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है, इसका जवाब जो है बड़ा लॉजिकल जवाब आपको देना चाहिए, क्योंकि जो एंथ्रोपोलॉजिकल स्टडी है वो एंथ्रोपोलॉजिकल स्टडी कह रहा है कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विकास के बावजूद भी लोगों की धर्म में आस्था कम नहीं हुई है। तो ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि क्यों नहीं कम हो रही है। दूसरी तरफ जो मैजिक है यानी जादू है उसमें आस्था कम हो रही है। फिर अगर आप पे फील्डवर्क ट्रेडिशन एक टॉपिक है आपका, वो बड़ा ही अधूरा टॉपिक है बीपीएससी में, लेकिन आप थोड़ा सा अपने नॉलेज को इम्प्रूव कर सकते हैं और आपसे पूछा जा सकता है कि मानव विज्ञान के अध्ययन का जो यूनिक पद्धति है उसके बारे में बताइए कि how anthropological study is different from other other discipline. यानी कि एक मानव वैज्ञानिक अगर किसी सोसाइटी को पढ़ता है तो किस तरह से सोशोलॉजिस्ट से भिन्न है, पॉलिटिकल साइंटिस्ट से भी भिन्न है, इकोनॉमिस्ट से भिन्न है, इसके बारे में जवाब आपको एंथ्रोपोलॉजी का जो मेथड है, स्टडी का जो मेथड है, उसके आधार पर देना होगा और ये टॉपिक आप प्रिपेयर कर सकते हैं, इस पे आपको ध्यान देना चाहिए। और इस तरह से सोशियो कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत इन सेक्शन को आप तैयार कर लेंगे। इसके बाद हम आते हैं फिजिकल एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत। देखो, फिजिकल एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत एक समान सा क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि मनुष्य इस जीव जगत में यूनिक प्राणी है, राइट, यूनिक एनिमल है। तो पाँच मनुष्य की विशेषताएँ, ऐसी विशेषताएँ आप बताइए जिससे हम समझे कि मनुष्य इस जीव जगत में यूनिक है। ये बड़ा ही बेसिक क्वेश्चन है जिसकी तैयारी आपकी होनी चाहिए कि मनुष्य की विशिष्टता क्या है। दूसरा कि जो मनुष्य है और जो एप है उसमें मूलभूत अंतर, देखिए ये मेंस में भी तैयार करते हैं, इंटरव्यू में अगर पूछा जाए कि बेसिक अंतर दोनों के बीच क्या है, तो आप बेसिक बताना है कि मनुष्य संस्कृति का निर्माण कर सकता है, एप या मंकी संस्कृति का निर्माण नहीं कर सकता। आपको यहाँ पर बात करना है, यानी कि जो सांस्कृतिक जो डिफरेंसेस है मैन और एप और मंकी में, उस पर आपको बात करना है ताकि इंटरव्यू के अनुरूप आप जवाब दे सकें। अदरवाइज उनके फिजिकल जो अंतर है उस अंतर को आपने पढ़ा है। दूसरा चीज़ कि कभी ये भी पूछ सकते हैं कि जो मनुष्य का सामाजिक व्यवहार है, सोशल बिहेवियर है, और जो एप और मंकी का सोशल बिहेवियर है, क्या उसमें कोई सिमिलैरिटी है? तो आप उस सिमिलैरिटी को भी ध्यान में रखेंगे क्योंकि दोनों के बिहेवियर में सिमिलैरिटी भी है।
इसके बाद आप थोड़ा सा कुछ फॉसिल्स जो आपके सिलेबस में दिया हुआ है उसके नाम और उसके ज्योग्राफिकल स्प्रेड वगैरह के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और जो इवोल्यूशन है, ह्यूमन का इवोल्यूशन है, उसको समझने में वो कैसे इम्पॉर्टेंट योगदान करते हैं इसके बारे में आप ध्यान देंगे। और इसके बाद जो अगला इम्पॉर्टेंट जो आपका टॉपिक है वो है मेंडल लॉ ऑफ इनहेरिटेंस। देखो, मेंडल लॉ ऑफ इनहेरिटेंस में एक समान सा क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत बेसिक टाइप का क्वेश्चन है कि मेंडल ने मटर के पौधे को ही अपने रिसर्च के लिए क्यों चुना। अब ध्यान रखना कि बहुत ही छोटा क्वेश्चन है, लेकिन इसका जवाब आपको एकदम स्टैंडर्ड जवाब ढूंढ के रखना है, जिसमें जवाब ये है कि मटर का जो पौधा है उसमें वेरिएशन बहुत अधिक होता है, उसका लाइफ जो है बहुत शॉर्ट टाइम पीरियड का लाइफ होता है, और तीसरा जो है कि उसमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन भी हो सकता है और क्रॉस फर्टिलाइजेशन भी हो सकता है। और इसलिए इसको बार-बार पूछी जाती है इंटरव्यू में कि उसने इसी का सिलेक्शन क्यों किया। दूसरा चीज़ कि मेंडल लॉ ऑफ इनहेरिटेंस जो है वो किस तरह से हमारे प्रैक्टिकल लाइफ में उसका एप्लीकेशन हो रहा, उसके लिमिटेशंस के बारे में पूछे जा सकते हैं। फिर रेस के बारे में पूछा जा सकता है, रेसिज्म के बारे में पूछा जा सकता है, और रेसिज्म के बारे में कंटेम्प्ररी आपको एग्जाम्पल भी पूछा जा सकता है। साथ ही साथ एक कॉन्सेप्ट डेवलप हो रहा है रेस के बारे में एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत कि रेस अब इरिलेवेंट हो गया है, ये कॉन्सेप्ट इरिलेवेंट हो गया है, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन के दौर में क्या हो रहा कि बड़े पैमाने पर जनसंख्या का माइग्रेशन हो रहा और जनसंख्या के बीच हाइब्रिडाइजेशन की प्रोसेस भी पहले से ज़्यादा डेवलप कर गई है, और इस कारण से आइसोलेशन, जो जेनेटिक आइसोलेशन बनाए रखने का प्रोसेस रेस के द्वारा किया जाता था कि एक रेस के लोग अपने ही रेस के बीच विवाह करते थे, वो जेनेटिक आइसोलेशन, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन अब ब्रेक कर गया है ग्लोबलाइजेशन के दौर में, और इस कारण से रेस का कॉन्सेप्ट इरिलेवेंट हो गया है। इसको आपको ध्यान में रखना है। इस तरह से आप फिजिकल एंथ्रोपोलॉजी के जो सेक्शन है उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आप तैयार कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करें एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी। हालांकि अधिकांश लोग एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी नहीं रखते हैं बीपीएससी के मेंस के एग्जाम में, लेकिन इंटरव्यू के दृष्टिकोण से इसको टोटल इग्नोर आपको नहीं करना चाहिए, क्योंकि एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी मैंने पहले भी कहा कि सामाजिक सांस्कृतिक मानव विज्ञान के अध्ययन में इसका बड़ा ही रोल है, उसके साथ ही इंटीग्रेटेड है, और इसलिए कुछ एंथ्रोपोलॉजिस्ट के जो कंट्रीब्यूशन है उसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। जैसे एल एच मॉर्गन की ई बी टायलर के, ए आर गॉर्डन चाइल्ड के, लेस्ली व्हाइट के, जूलियन स्टीवर्ट के, ब्रानिस्लाव मेलिनोव्स्की के, रेडक्लिफ ब्राउन के, इन लोगों का जो योगदान है, इस कंट्रीब्यूशन को ध्यान में रखना आपको चाहिए। वो पूछ सकते हैं कि जो रेडक्लिफ ब्राउन है उन्होंने भारत के किसी ट्राइब में अध्ययन किया था, क्या आप उसके बारे में बता सकते हैं? रेडक्लिफ ब्राउन ने अंडमानी के बीच जो है 1908 में फील्ड वर्क किया था और उसके आधार पर रेडक्लिफ ब्राउन ने एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत एक बहुत ही बेजोड़ कॉन्सेप्ट का प्रतिपादन किया था, जिसको हम लोग स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म के नाम से जानते हैं। इसी प्रकार से डब्ल्यू एच आर रिवर्स ने 1902 ईस्वी में टोडा के बीच अध्ययन किया था, तो उनकी कंट्रीब्यूशन पर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर इसमें आप टोटल सरेंडर करते हैं, इसका इम्पैक्ट निगेटिव जाएगा, इसलिए आपको इस सेक्शन को भी तैयार करना चाहिए। थोड़ा सा देखना चाहिए, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा, कि आप कम से कम लगे कि आप परिचित हैं। उसके बाद जब हम इंडियन एंथ्रोपोलॉजी की बात करें तो इंडियन एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत एक सेक्शन तो है आपका प्री हिस्टोरिक और प्रोटो हिस्टोरिक जो कल्चर का डेवलपमेंट। तो जिन लोग का बेसिक जो है, जो ग्रेजुएशन का, पोस्ट ग्रेजुएशन का जो विषय है, अगर हिस्ट्री रहा है तो वो इस चीज़ को बड़ा ही बेहतर तरीके आप तैयार से तैयार करेंगे। अदरवाइज हिस्ट्री में भी जीएस में पढ़ते हैं तो कोई भी सामान्य सा व्यक्ति जो है इसमें क्वेश्चन पूछने में अपने आप को कंफर्टेबल पाता है और इसलिए आपको इस सेक्शन को भी ध्यान में रखना चाहिए। इसके बाद जो हम बात करें कि जो इंडियन एंथ्रोपोलॉजी में जो कॉन्सेप्ट है, बहुत सारे कॉन्सेप्ट दिए हुए हैं, जिसमें नेचर मैन स्पिरिट कॉम्प्लेक्स है, सेक्रेड कॉम्प्लेक्स है, लिटिल ट्रेडिशन है, ग्रेट ट्रेडिशन है, संस्कृताइजेशन है, वेस्टर्नाइजेशन है, ट्राइब कास्ट कंटिन्यूअम है, डोमिनेंट कास्ट है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है, इन सारे कॉन्सेप्ट का रिलेवेंट आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये कॉन्सेप्ट रिलेवेंट कैसा है, कैसे है। या क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जैसे बिहार के दो डोमिनेंट कास्ट का आप एग्जाम्पल दीजिए, और क्या आज के डेट में डोमिनेंट कास्ट स्वयं की डोमिनेंसी बनाए रखने में सक्षम है या उसकी डोमिनेंसी में कुछ परिवर्तन हो रहा है, या डोमिनेंट कास्ट जो है उसकी बिहार की राजनीति में क्या रोल है, कैसे डोमिनेंट कास्ट जो है डोमिनेट करता है। इस तरह के चीज़ तो ध्यान में रखना है। फिर आपको बात करना है इंडियन एंथ्रोपोलॉजी में कुछ इंडियन एंथ्रोपोलॉजिस्ट के कंट्रीब्यूशन को आपको तैयार करना है। एस सी राय को फादर ऑफ इंडियन एंथ्रोपोलॉजी कहा जाता है। तो जब आप एस सी राय को थोड़ा सा उनकी प्रोफाइल को देख लीजिएगा, उनसे प्रश्न पूछा जा सकता है, क्योंकि एस सी राय ने जो बिहार के ट्राइब है मुंडा, के बारे में बहुत अच्छा उनका अध्ययन है, मुंडा एंड their country, Oraon के बारे में भी उनका स्टडी है। तो एक तो एस सी राय का चूँकि वर्क है बिहार से, तो आप उनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। उसी तरह से एल पी विद्यार्थी बिहार से रहे हैं, बिहार से उनका संदर्भ रहा है, रांची यूनिवर्सिटी के एच ओ डी रहे थे और उनका बिहार की जनजातियों पर बड़ा इम्पॉर्टेंट वर्क है, तो उनके वर्क के बारे में आपको अवगत होना चाहिए। इसके बाद डॉक्टर सच्चिदानंद जो कि बिहार के ही रहे हैं, एन सिन्हा इंस्टीट्यूट के रहे हैं, उनका भी बिहार की जनजातियों के बारे में बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टडी है, आपको उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। इसके बाद कुछ इंडियन एंथ्रोपोलॉजी जैसे एम एन श्रीनिवास का जो कंट्रीब्यूशन है, एस सी दुबे का जो कंट्रीब्यूशन है, तो इन लोगों का, पी के भौमिक का कंट्रीब्यूशन जो है, तो इन इम्पॉर्टेंट जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं उनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, उनकी कंट्रीब्यूशन के बारे में जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं तीसरा जो इम्पोर्टेंट सेक्शन है कि बिहार की जनजातियों के बारे में। तो बिहार की जनजाति जो मेजर जनजाति है, संथाल है, मुंडा है, उरांव है, खरिया है, बिरहोर है, तो इनके बारे में इनके सोशियो इकोनॉमिक पॉलिटिकल कल्चर के साथ साथ वर्तमान परिस्थिति में इनकी जो स्थिति है उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। और इनका ज्योग्राफिकल भी कि अगर आप भागलपुर से बिलोंग करते हैं तो पूछ दिया जाएगा कि भागलपुर में कौन-कौन सी ट्राइब्स रहती है या पूर्णिया में कौन-कौन से ट्राइब्स हैं। तो इन ट्राइबल्स के ज्योग्राफी और साथ ही साथ इनके कुछ यूनिक कल्चर के बारे में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। साथ ही साथ ट्राइब, शेड्यूल ट्राइब किसको कहते हैं, एक जनरल कॉन्सेप्ट वो है एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत, तो आर्टिकल के माध्यम से, चूंकि ध्यान रखिएगा ट्राइब और शेड्यूल ट्राइब में अंतर होता है, तो वो प्रश्न पूछ सकते हैं कि शेड्यूल ट्राइब और ट्राइब में क्या अंतर है। और जब शेड्यूल ट्राइब आप बताते हैं तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल डेफिनेशन है शेड्यूल ट्राइब का, जबकि ट्राइब का जो डेफिनेशन होता है वो एंथ्रोपोलॉजिकल होता है। इसके साथ साथ ट्राइबल्स के प्रॉब्लम्स के आपके एरिया में, आपके डिस्ट्रिक्ट एरिया में अगर कोई ट्राइब है तो उसके प्रॉब्लम्स को आपसे, यूनिक प्रॉब्लम्स को आपसे पूछा जा सकता है। और फिर ट्राइबल के बारे में कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है, उसके आर्टिकल कभी भी पूछे जा सकते हैं। और फिर साथ ही साथ ट्राइबल के लिए बिहार सरकार के जो विकासात्मक कार्यक्रम हैं या भारत सरकार के विकासात्मक कार्यक्रम हैं, उन कार्यक्रमों के बारे में आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। साथ ही साथ उनके बारे में कुछ सुझाव भी पूछा जा सकता है कि जो कार्यक्रम बनाए गए हैं इससे ट्राइबल में इतना डेवलपमेंट, जितना डेवलपमेंट होना चाहिए उतना डेवलपमेंट नहीं हो रहा, तो आप इसमें अपना क्या सुझाव दे सकते हैं। या एडमिनिस्ट्रेशन के दृष्टिकोण से, एडमिनिस्ट्रेटिव अफसर आप हैं किसी ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट का, और वहाँ ट्राइबल का डेवलपमेंट करना है, तो आप उसमें अपने एंथ्रोपोलॉजी के जो नॉलेज है उसका किस किस तरह से उपयोग करेंगे। और लास्टली, जैसा कि हमने शुरू में ही कहा कि एंथ्रोपोलॉजी कैसे रिलेवेंट है प्रशासन में, इसको तो व्यापक पैमाने पर आप तैयार कर लेंगे। तो ये मेजर एरिया है जहाँ से क्वेश्चन इंटरव्यू के बनते हैं और इन क्वेश्चन को तैयार करके आप इंटरव्यू में ऑप्शनल एंथ्रोपोलॉजी के संदर्भ में बहुत ही कंफर्टेबल रहेंगे। धन्यवाद।